आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने किसी भी Printer Ko अपने किसी भी एंड्रॉयड Mobile Se Kaise Connect कर सकते हो। आइए आज की इस वीडियो में हम आपको बताते हैं। तो इसके लिए चाहिए आपको कुछ चीज़ें, जैसे कि सबसे पहले आपका Printer, आपका मोबाइल जिसके साथ आप कनेक्ट करना चाहते हैं, और आपको चाहिए एक यूएसबी केबल जो कि आपके Printer में लगी होगी, जिससे आप इसे अपने कंप्यूटर या लैपटॉप से कनेक्ट करते हैं। इसके अलावा चाहिए आपको एक ओटीजी केबल। तो कैसी होती है ओटीजी केबल मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे कुछ इस तरह की होती है ओटीजी। मेरे पास दो तरह की है, एक ये है एक ये है, ये दो तरह की है। तो ये आपको किसी भी फ़ोन की दुकान पे मिल जाएगी तीस या चालीस रुपए तक की। तो आप फ़ोन की दुकान पे जाएंगे और उससे बोलेंगे कि आपको आपके फ़ोन के लिए ओटीजी केबल दे दीजिए, तो आपको दे देगा। हर फ़ोन के हिसाब से अलग-अलग आती है, तो आप देख लीजिए आपके फ़ोन में सी टाइप है या कुछ इस तरीके से है, तो आप ओटीजी ले आइए। फिर आपको अपने मोबाइल में प्ले स्टोर को ओपन करना है। तो प्ले स्टोर को ओपन करें, यहाँ पे आप सर्च करें N O K O P R I N T, नोको प्रिंट आप सर्च करें और इसको अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लीजिए। तो ये वाला एप्लीकेशन सबसे अच्छा है और इजी है, इसलिए हम इसको इस्तेमाल कर रहे हैं। तो आप भी कर लीजिए और इसको हम इंस्टॉल होने देते हैं। तो ये इंस्टॉल हो चुका है। फिर आपको इसे बंद कर देना है। अब आपको चाहिए आपका ओटीजी, पर इससे पहले आप एक स्टेप फॉलो करें। अगर आपके पास ओप्पो, वीवो या रियलमी का फ़ोन है तो उसके अंदर आपको एक ओटीजी ऑप्शन को चालू करना होगा। कैसे करना है मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि मेरे पास वीवो का फ़ोन है, मैंने आपको बताया था वीवो, रियलमी और ओप्पो के फ़ोन में ओटीजी चालू करना है। तो इसकी मोबाइल की सेटिंग्स में आइए, फिर आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा चौथे या पाँचवें नंबर पे ओटीजी, आप इसे चालू करिए और यहाँ पे आप इसे चालू कर दीजिए। अगर आपको ये चीज़ यहाँ पे नहीं मिल रही है तो ये आपको मिलेगा एडिशनल सेटिंग्स में। नीचे आप जाएंगे, यहाँ पे आपको मोर सेटिंग्स या एडिशनल सेटिंग मिलेगा, आपको इसके अंदर भी मिल सकता है। तो आप देख लीजिए आपके फ़ोन में कहाँ पर है। पर अगर आपके पास एम आई, सैमसंग या कोई अदर डिवाइस है तो उसके अंदर डायरेक्ट ओटीजी कनेक्ट हो जाती है, हमको चालू नहीं करनी पड़ती है। तो उस चीज़ को चालू कर लीजिए। अब बारी आती है कनेक्ट करने की। तो कनेक्ट करने के लिए आपको सबसे पहले आपका ओटीजी चाहिए और आपका जो यूएसबी केबल है जो Printer के साथ कनेक्ट है, पीछे की तरफ इसका दूसरा हिस्सा कनेक्ट हो रखा है, आपको ओटीजी ऐसे करके लगा देनी है। तो ऐसे करके लगा दीजिए इसमें। अगर आपका ये वाला ओटीजी है तो भी सेम ही काम करता है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। फिर आपको ओटीजी का जो ये वाला हिस्सा है आपको अपने मोबाइल में कनेक्ट करना है और ध्यान रहे इस दौरान आपका जो ओटीजी ऑप्शन है वो चालू होना चाहिए। अगर आपके पास ऐसा ऑप्शन आता है तो इस वाले पे टच करें, ओके करिए।
दो तीन बार करने को कह सकता है ये। फिर आपका एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। अगर नहीं होता है तो ओपन कर लीजिए, यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। तो हम एप्लीकेशन को ओपन करते हैं। यहाँ पे दिखा रहा है नॉट सिलेक्टेड, इस पर टच करें। इस वाले ऑप्शन पे टच करें, यूएसबी वाले पे। अपना प्रिंटर देख लीजिए, हमारा प्रिंटर आ चुका है, एचपी का है हमारा प्रिंटर, और यहाँ पे भी दिखा रहा है। इस पर टच करिए, कंटिन्यू पे टच करिए। कुछ फाइल आपके फ़ोन में डाउनलोड होगी ताकि आपका फ़ोन आपके प्रिंटर को चला सके, तभी ये काम करेगा। तो इसे होने दीजिए, इसमें पाँच या छः मिनट लग सकते हैं। और आपका नेट चालू होना चाहिए और प्रिंटर भी चालू होना चाहिए इस दौरान। तो हमारा प्रिंटर चालू है, तो ये सक्सेसफुली हो चुका है। ओके पे आपको टच करना है। अगर ऐड आती है तो ऐड को कट कर दीजिए, तो हम इसे कट कर देते हैं। अब हमारा प्रिंटर तो कनेक्ट हो गया है। अब बारी आती है प्रिंट आउट निकालने की। तो यहाँ पे प्रिंटर का नाम दिखा रहा है। तो आपके पास फ़ोटो है अगर या इमेज है तो आप फ़ोटो एंड इमेजेस पे टच करें। अगर आपको कोई डॉक्यूमेंट है जैसे कि पीडीएफ फाइल, वर्ड फाइल, तो आप डॉक्यूमेंट पे टच करें। हमारा डॉक्यूमेंट है, हम इसे ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे हम देख लेते हैं कि हमारा डॉक्यूमेंट कहाँ है। तो हमारा डाउनलोड में है शायद, हम इसे देख लेते हैं कहाँ पर है। तो ये रहा हमारा document, my name is Vikas. तो ये हमारा पीडीएफ है। तो हमने इसे एक बार टेस्ट कर लिया था पहले, तो हमारा यहाँ पे आ चुका है। और हमारे पास एक पेज है जिस पे एक साइड लिखा हुआ है, दूसरी साइड खाली है, ये आप देख सकते हैं। तो हम दूसरी साइड प्रिंट करेंगे इसको। तो पेज आपको लगा देना है और यहाँ पे आप एरिया वगैरह सिलेक्ट कर सकते हैं अगर आप जानते हैं इसके बारे में तो, वरना ऐसे ही रहने दीजिए। प्रिंट पे टच करिए, थोड़ा सा वेट करिए एक या दो मिनट का, और आपकी प्रिंटिंग चालू हो जाएगी। आप फ़ोन को ऐसे ही छोड़ दीजिए, हिलाइएगा मत बिल्कुल भी, और आपका प्रिंट यहाँ पे चालू हो जाएगा। तो हम इसे होने देते हैं और यहाँ पे हमारा प्रिंट हो चुका है। ये देख सकते हैं, ये अभी का है और हमारा ये पहले का प्रिंट था जो आपको बताया था। तो ऐसा आप इसे यूज़ कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है तो कमेंट बॉक्स आपको नीचे मिल जाएगा चैनल के नाम के नीचे।